नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel POOJA GHAR SANSAR में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं और मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे आप कंसीव कर लेंगे फटाफट और इसमें आपको एक रुपये का भी इन्वेस्ट नहीं करना है दोस्तों। और काफ़ी सारी महिलाएँ इसी ट्रिक को फॉलो करके प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। बहुत छोटी छोटी सी मिस्टेक्स जो हैं वो आपके लाइफ स्टाइल को इफ़ेक्ट कर सकती हैं और प्रेगनेंसी आपको कंसीव नहीं होगी। तो आज के इस वीडियो में ये भी जानने वाले हैं कि ऐसी कौन सी गलतियाँ हैं जो आपको अगर जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव करना है तो नहीं करना चाहिए। तो आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले उन सभी से रिक्वेस्ट है जो पहली बार POOJA GHAR SANSAR को देख रहे हैं वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरे डेली आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और सबसे पहले आप मेरे वीडियो को देख पाएंगे। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए आपका ovulation टाइम जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट होता है। इसी टाइम पे महिला कंसीव करती हैं। ovulation के ऊपर काफ़ी सारी मैंने वीडियो बना रखी है जिसको आप मेरे वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और ये जो मैं आपको ट्रिक बता रही हूँ जिससे आप प्रेगनेंसी जल्द से जल्द कंसीव कर पाएंगे, इसमें आपको ovulation पीरियड में ही ये वाला नुस्खा अपनाना है। जैसे कि आपका पीरियड साइकिल किसी भी डे पे स्टार्ट होता है, या आपका पीरियड साइकिल 28 दिन का है या 30 दिन का या 35 दिन का या 40 दिन का, आपके जिस भी दिन पीरियड आते हैं, जिस भी डेट को पीरियड आते हैं, उससे आपको 10 डेज काउंट कर लेना है। जो 10वां दिन आता है उससे लेकर आगे के जो 10 डेज होते हैं उन्हीं बीच में आपको ये नुस्खा यूज़ करना है। इसमें आपको क्या करना है दोस्तों, तो ये हेयर वॉश ट्रिक होता है। आपको इस समय आपके हेयर में बिल्कुल भी शैम्पू नहीं लगानी है, पानी से भी वॉश नहीं करना है, किसी भी तरीके का हेयर ड्रायर भी यूज़ नहीं करना है, कंडीशनर यूज़ नहीं करना है। यानी आपको आपके जिस दिन पीरियड आते हैं उसके 10वें दिन से काउंट करके जो 10वें दिन है उस समय से आपको बिल्कुल भी हेयर वॉश नहीं करना है अगले 10 डेज तक। किसी भी तरीके से पानी से भी नॉर्मली आप वॉश नहीं कर सकते हैं। और अगर आप ऐसा करते हैं तो आप कंसीव बहुत जल्दी कर लेंगे, क्योंकि जो आपके पीरियड का डेट होता है उसके अगले 10वें दिन से आपकी ovulation का टाइम स्टार्ट होता है। इस समय अगर आप हेयर वॉश नहीं करते हैं तो आप प्रेगनेंसी काफ़ी जल्दी कंसीव कर सकते हैं, क्योंकि अगर हेयर वॉश कर लेती हैं महिलाएं तो उनके बॉडी का टेम्परेचर जो है वो काफ़ी कम हो जाता है और प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए बॉडी का टेम्परेचर आपका कम नहीं होना चाहिए। ये इसके पीछे एक लॉजिक है। तो दोस्तों, इस वजह से आप अगर कंसीव करना चाहते हैं तो आप प्रेग्नेंट होने के लिए जल्द से जल्द जब भी आपके पीरियड आते हैं उसके 10वें दिन आपको काउंट करना है और 10वें दिन से अगले 10वें दिन के बीच में अनप्रोटेक्टिव रिलेशनशिप भी मेंटेन करना है और आपको हेयर वॉश बिल्कुल भी नहीं करना है। आप अगर हेयर वॉश करना भी चाहती हैं तो आप अगले 10 दिनों के बाद ही हेयर वॉश करेंगी।
तो दोस्तों इसके बाद आपको थोड़ी सी और ध्यान रखने की ज़रूरत है सावधानियों की। बहुत सारी महिलाएं इसमें पूछती हैं कि मैम हेयर वॉश पानी से कर सकते हैं, नॉर्मल पानी से कर सकते हैं, गुनगुने पानी से कर सकते हैं या बिल्कुल भी कुछ भी नहीं करना है। तो देखिए दोस्तों, आपको हेयर वॉश करना भी है तो आपके पीरियड आने के दसवें दिन के पहले आप हेयर वॉश कर सकती हैं कभी भी, लेकिन पीरियड आने से दसवें दिन के बाद आपको हेयर वॉश अगले दसवें दिन तक बिल्कुल नहीं करना है। किसी भी चीज़ से किसी भी तरीके से नहीं करना है। ये काफ़ी ज़्यादा प्रूफन ट्रिक मैं बता रही हूँ जिससे काफ़ी ज़्यादा महिलाएं प्रेगनेंसी कंसीव कर चुकी हैं और ये एक काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल तरीका होता है अगर आप प्रेगनेंसी जल्द से जल्द कंसीव करना चाहती हैं नेचुरली। अब दोस्तों इसमें जिस भी दिन आपकी पीरियड आती है उसके दसवें दिन के बाद हर महिला के ovulation डे स्टार्ट होते हैं। बहुत सारी महिला कंफ्यूज रहती हैं कि ovulation डे चेंज तो नहीं होता रहता है, जो पीरियड साइकिल है किसी का 28 दिन का, किसी का 30 दिन का, तो 35 दिन का। तो देखिए दोस्तों, ovulation का सबसे बेहतर जो टाइम होता है वो यही होता है, आपके पीरियड आने के दसवें दिन के बाद अगले दसवें दिन के बीच में कभी भी आपकी ओवरी से अंडा रिलीज़ हो सकता है, तो इसको ovulation टाइम कहते हैं। और इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि आप ovulation की वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपको जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव करना है, प्रेग्नेंट होना है, तो आपको ovulation अच्छे से समझना पड़ेगा, जिसकी मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है। तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके ovulation को अच्छे से समझ लीजिए। और जो आपका पीरियड है किसी भी डेट को आता है, बहुत सारी महिलाओं का डेट कंफर्म नहीं होता है, आगे पीछे होता रहता है, तो आपका जब भी पीरियड जिस भी डेट को स्टार्ट होता है उससे अगले दसवें दिन को काउंट करके और जो दसवां दिन आता है उससे अगले दसवें दिन तक आपको ये वाला ट्रिक अपनाना है और इससे आप जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव कर लेंगे। देखिए दोस्तों, क्या होता है कि बहुत छोटी-छोटी मिस्टेक्स जो होती हैं वो हम अपने लाइफ में करते हैं और जिसकी वजह से जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाते हैं, प्रेग्नेंट नहीं हो पाते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था आपको इन्फॉर्मेशन देना, जो उन महिलाओं के लिए जो काफ़ी दिनों से ट्राई कर रही हैं और कंसीव नहीं कर पा रही हैं, तो ज़रूर इस ट्रिक को अपनाना और आप कंसीव कर लोगे विद इन वन मंथ दोस्तों। तो आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो आपको पसंद आई है तो ज़रूर अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों। टेक केयर, नमस्कार।